गाइस, क्या आप अपने ऑफिस या बिजनेस वर्क के लिए एक प्रोफेशनल सीरीज का लैपटॉप बाय करना चाहते हैं, वो भी कम्प्लीटली लेटेस्ट स्पेक्स के साथ? तो आज मैं आपको dell के ब्रांड न्यू inspiron 5430 लैपटॉप के बारे में बताऊंगा, जो रिसेंटली इंडिया में लॉन्च तो हुआ है। बता दूं आपको इसमें इंटेल का लेटेस्ट 13 जनरेशन का Core i5 processor, LPDDR5 RAM and 1 TB की स्टोरेज ड्राइव देखने को मिल जाएगी। और लैपटॉप उन लोगों के लिए काफ़ी बेनिफिशियल डील हो सकता है जो 75,000 तक के बजट के अंडर में लैपटॉप लेना चाहते हैं, जिसमें वे अकाउंटिंग, मार्केटिंग, ट्रेडिंग या प्रेजेंटेशंस बनाने से रिलेटेड टास्क कर सके। आप इस वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक पूरा देखना, क्योंकि इस वीडियो में आपको इस लैपटॉप की स्पेसिफिकेशंस एंड परफॉर्मेंस के बारे में पूरी जानकारी दूंगा और लैपटॉप के प्रोस एंड कॉन्स के बारे में जानेंगे। और वीडियो के एंड में मैं आपको बताऊंगा कि क्या लैपटॉप आपके डे टू डे के टास्क के लिए वैल्यू फॉर मनी डील होगा या नहीं। So without wasting moments, let's get started. Guys, चलिए सबसे पहले बात करते हैं इस लैपटॉप के प्रोसेसर के बारे में। आपको इसमें इंटेल का Core i5-1335U processor का सपोर्ट दिया गया है, जो कि इंटेल का लेटेस्ट 13 जनरेशन का रैप्टर लेक you series का प्रोसेसर है, जिसे इसी साल 2023 में लॉन्च किया गया है। और इसमें 0.9 गीगाहर्ट्ज़ की बेस क्लॉक स्पीड से लेकर 4.6 गीगाहर्ट्ज़ तक की मैक्सिमम क्लॉक स्पीड देखने को मिलती है। और ये प्रोसेसर 10 कोर्स और 12 थ्रेड्स का रहने वाला है। और गाइस, जैसा कि आपको पता ही है कि इंटेल के लेटेस्ट 13 जनरेशन के प्रोसेसर में भी कोर्स दो हिस्सों में डिवाइडेड है, एक परफॉर्मिंग कोर और दूसरा एफिशिएंट कोर। और इनके core, threads and clock frequencies में काफी डिफरेंस रहने वाला है। आपको परफॉर्मिंग कोर में 2 कोर और 4 थ्रेड्स देखने को मिलते हैं और इसकी क्लॉक फ्रीक्वेंसी 1.3 गीगाहर्ट्ज़ से लेकर 4.6 गीगाहर्ट्ज़ तक की रहेगी, जबकि एफिशिएंट कोर में आपको 8 कोर्स और 8 थ्रेड्स देखने को मिलेंगे और इसकी क्लॉक फ्रीक्वेंसी 0.9 गीगाहर्ट्ज़ से लेकर 3.4 गीगाहर्ट्ज़ तक की रहेगी, जो लैपटॉप की सिंगल एंड मल्टीटास्किंग की परफॉर्मेंसेस को काफी अच्छे तरीके से ऑप्टिमाइज कर देंगे। और मैक्स टर्बो पावर इस प्रोसेसर की 55 वॉट तक की है, जिससे सीपीयू आपको काफी वेल परफॉर्मेंस प्रोवाइड करवा देगा। और आप इस लैपटॉप को मल्टीटास्किंग के लिए यूज कर सकते हैं, इसमें 1080 पिक्सल्स पर वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं, प्रोग्रामिंग के लिए यूज कर सकते हैं। और इसी के साथ आप इस लैपटॉप को अकाउंटिंग, मार्केटिंग, ट्रेडिंग या अदर ऑफिस वर्क के लिए भी कंसीडर कर सकते हैं। यानी आप इस लैपटॉप पर अपने सभी तरीके के डे टू डे के टास्क फास्ट एंड इजीली कर सकेंगे, वो भी बिना किसी लैग के। और इसके ऑपरेटिंग सिस्टम में आपको preloaded Windows 11 Home single language out of the box देखने को मिलने वाली है विद लाइफ टाइम लाइसेंस। और इसी के संग आपको इसमें pre install Microsoft Office Home and Student 2021 version भी देखने को मिल जाएगा, जिससे लैपटॉप आपके ऑफिस या बिजनेस वर्क के लिए काफी ऑसम डील रहेगा। और स्टोरेज और रैम ऑप्शंस की बात करूं तो dell के इस लैपटॉप में डायरेक्ट 1 TB की SSD storage drive दी गई है, जिससे इस लैपटॉप की रीड एंड राइट की स्पीड काफी फास्ट रहेगी और आपको इसमें fast boot time, fast application loading time और बेटर सिस्टम रिस्पॉन्सेस देखने को मिल जाएगी। और रैम में आपको 8 GB की लेटेस्ट LPDDR5 RAM का सपोर्ट दिया गया है, जिसकी क्लॉक फ्रीक्वेंसी 4800 मेगाहर्ट्ज़ तक की रहने वाली है, जो काफी अच्छी बात है। और आप इसमें रैम को 16 GB तक मैक्सिमम अपग्रेड भी कर सकते हैं, जिससे गाइस dell का लैपटॉप आपके लिए कंप्लीट फ्यूचर प्रूफ डील रहेगा। और चलिए फ्रेंड्स, अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं इस लैपटॉप के ग्राफिक कार्ड के बारे में। तो dell का लैपटॉप इंटेल के RSA integrated graphic card के साथ आने वाला है, जिसमें DirectX 12.1 version भी अनेबल दिया गया है, जिससे आपको इसमें गेमिंग करते वक्त काफी अमेजिंग ग्राफिक्स देखने को मिल जाएंगे।
और आप इस लैपटॉप में 720 पिक्सल्स पर GTA 5 और कॉल ऑफ ड्यूटी के जैसे गेम्स बड़े प्यार से खेल सकेंगे। और इसी के साथ CorelDRAW, Illustrator and Lightroom के जैसे सभी सॉफ्टवेयर इजीली यूज कर सकेंगे 2D and 3D graphic designing के लिए। और चलिए अब बात करते हैं इस लैपटॉप के डिस्प्ले के बारे में। आपको इसमें 14 इंचेस का फुल HD+ display देखने को मिल जाता है, जिसमें 3 साइड नैरो बॉर्डर्स दिए गए हैं। Dell ने इस लैपटॉप में काफी स्लिम बेजल्स प्रोवाइड किए हैं। और बता दूं ये डिस्प्ले 250 nits तक की ब्राइटनेस के साथ आता है और डिस्प्ले के कलर्स एंड ब्राइटनेस काफी डिसेंट रहने वाले हैं, जिससे आपको नेटफ्लिक्स और अमेजोन प्राइम पर कंटेंट स्ट्रीमिंग में काफी अच्छा खासा एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा। प्लस गाइस हमें यहाँ पर Dell कंफर्ट व्यू फीचर का सपोर्ट भी दिया गया है, जिससे इसके डिस्प्ले में लेस हार्मफुल ब्लू लाइट रहेगी as compare to LED panel. So overall guys Dell के इस लैपटॉप का डिस्प्ले काफी शानदार रहने वाला है। और डिजाइन की बात करूं तो Dell के इस लैपटॉप का डिजाइन काफी प्रीमियम सा लगता है और लैपटॉप की बिल्ड क्वालिटी के साथ किसी भी तरीके का कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं किया गया है। और बता दूं इसमें लिफ्ट हिंज डिजाइन दिया गया है, जिससे लैपटॉप के बैक पैनल में अच्छी ग्रिप और कूलिंग बनी रहेगी। और एक Dell का काफी थिन एंड लाइट वेटी लैपटॉप है, जिससे आपके लिए इसे कैरी करना काफी कन्वीनियंट रहेगा। और लैपटॉप प्लेटिनम सिल्वर कलर में आता है। और इसके वेबकैम के बारे में बताऊं तो Dell ने इस बार इसके वेबकैम में अपडेट किया है। हमें यहाँ पर फुल HD webcam का सपोर्ट मिलता है with built in microphones and background noise reduce feature के साथ, जिससे आप इसे वीडियो रिकॉर्डिंग और वीडियो चैट के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। और स्पीकर्स की बात करूं तो इस लैपटॉप में डुअल स्पीकर्स का सेटअप रहने वाला है, वो भी wave max audio pro feature के साथ, जो ऑडियो को काफी अच्छे तरीके से एनहांस कर देगा और आपको इसमें काफी बेहतरीन ऑडियो क्वालिटी सुनने को मिल जाएगी। और बेटर वायरलेस कनेक्टिविटी के लिए यहाँ पर बिल्ट इन वाईफाई और ब्लूटूथ के कार्ड के सपोर्ट्स दिए गए हैं, जिससे आप इसमें अपने सभी तरीके के वायरलेस डिवाइसेस कनेक्ट कर सकेंगे और आपको इसमें बहुत अच्छी डाउनलोडिंग और अपलोडिंग स्पीड देखने को मिल जाएगी। और चलिए अब जानते हैं इस लैपटॉप के कीबोर्ड के बारे में। इस लैपटॉप में स्टैंडर्ड साइज का कीबोर्ड दिया गया है। कीबोर्ड के कीज के बीच की डिस्टेंस एंड की साइज दोनों काफी बढ़िया है, जिससे आपको इस लैपटॉप में बहुत अच्छा टाइपिंग एक्सपीरियंस देखने को मिल जाएगा और आप इसमें काफी कंफर्टेबली टाइपिंग कर सकेंगे। और अगर आप देर रात तक काम करने के शौकीन हैं तो ये लैपटॉप आपके लिए बहुत फायदेमंद रहेगा, क्योंकि इसमें बैकलाइट कीबोर्ड का फीचर भी है। और बैटरी में इसमें 4 सेल्स वाली 54 वॉट की लिथियम आयन बैटरी दी गई है, जिससे आपको 4 to 6 hours तक का बैटरी बैकअप देखने को मिल जाएगा। और इस लैपटॉप के पोर्ट्स के बारे में बताऊं तो हमें इस लैपटॉप में सभी तरीके के पोर्ट्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि 1 charging port, 1 HDMI port, 2 USB type A port, 1 Thunderbolt 4 port, 1 micro SD card का स्लॉट एंड 1 3.5 mm का ऑडियो जैक। पर इसमें ईथरनेट का पोर्ट नहीं दिया गया है। और चलिए अब बात करते हैं कि इस लैपटॉप के बॉक्स को ओपन करने पर आपको क्या देखने को मिलेगा। इस लैपटॉप के बॉक्स में आपको लैपटॉप और अडेप्टर और लैपटॉप के यूजर गाइड्स देखने को मिल जाएंगे। Dell का लैपटॉप बिजनेस या ऑफिस वर्क हो, मल्टीटास्किंग हो या डे टू डे के टास्क के लिए काफी बेहतरीन मॉडल है। और इस लैपटॉप में 75,000 तक के बजट के अंडर में काफी बेहतरीन कॉन्फ़िगरेशन देखने को मिल जाती हैं, जैसे कि आपको इसमें 14 इंचेस का फुल HD+ display देखने को मिलता है और इसमें इंटेल का लेटेस्ट 13 जनरेशन का कोर i5 processor का सपोर्ट दिया गया है। और इसमें 1 TB SSD storage plus 8 GB LPDDR5 RAM लगी मिलती है और आप इसमें रैम को फ्यूचर में अपग्रेड भी कर सकते हैं।
और हमें इसमें वाईफाई ब्लूटूथ के कार्ड भी देखने को मिल जाते हैं। और इसी के साथ आपको इस लैपटॉप में बैकलाइट कीबोर्ड का फीचर भी देखने को मिल जाएगा। और इस लैपटॉप पर पूरे 1 ईयर की वारंटी दी गई है। आप इसमें 7 to 8 hours तक बड़े प्यार से काम कर सकते हैं और आप इस लैपटॉप को लॉन्ग टर्म तक यूज कर सकते हैं। आपको इस लैपटॉप में परफॉर्मेंस वाइज किसी तरह का कोई इशू देखने को नहीं मिलेगा। वाकई में dell का लैपटॉप एक वैल्यू फॉर मनी डील है। और चलिए बात करते हैं इस लैपटॉप की कीमत के बारे में। इस लैपटॉप की कीमत है 71,000 रुपीज और आप इस लैपटॉप को डायरेक्ट अमेज़न से परचेज कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इस लैपटॉप का बेस्ट बाय लिंक मिल जाएगा। और अभी इस लैपटॉप पर कई सारे ऑफर्स भी चल रहे हैं जिससे आपको 5 to 10% तक का डिस्काउंट भी मिल सकता है। और आप चाहो तो इस लैपटॉप को EMI पर भी बाय कर सकते हैं।